जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 3 मई और 4 मई 2022 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, नक्षत्र क्या होंगे, योग क्या होंगे, किस तरह के शुभ तिथियाँ इन दो दिनों में निर्मित होने वाली हैं, जो ग्रहों का गोचर है वो किस तरह के प्रभाव आपको इन दो दिनों में देगा, आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में जानेंगे, शिक्षा, स्वास्थ्य, करियर, नौकरी, दुकान, हर चीज के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। तीन मई का दिन ये मंगलवार का दिन है और शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है जो पूर्ण रात्रि तक रहेगी, जिसको अक्षय तृतीया कहा जाता है। रोहिणी नक्षत्र रहेगा इस दिन। शोभन नाम का योग बनेगा। चंद्रमा अपनी उच्च राशि वृषभ राशि में विराजमान होंगे और सूर्य अपनी उच्च राशि मेष राशि में राहु के साथ युति करेंगे भरणी नक्षत्र में। इसके अलावा इस दिन रवि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर बावन मिनट से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक। चार मई बुधवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि सुबह साढ़े सात तक, उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी। मृगशिरा नक्षत्र है। अतिगण नाम का योग बना हुआ है। चंद्रमा शाम तक वृषभ राशि में ही है, उसके बाद मिथुन राशि में जाएँगे और सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में। इस दिन पूरा दिन सर्वार्थ सिद्धि योग भी रहेगा और पूरा दिन रवि योग भी बनेगा, लेकिन अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं है। तो ये हो गई इन दो दिनों के ग्रहों की स्थितियाँ, नक्षत्रों की स्थितियाँ। अब इन्हीं के आधार पर हम जानेंगे ये जो दो दिन है ये आपके लिए कैसे रहेंगे। ये राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा दोनों ही दिन वृषभ राशि यानी अपनी उच्च राशि में विराजमान है। पहले तीन मई के बारे में जान लेते हैं। तीन मई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो ये जो तीन मई का दिन है ये सर्वश्रेष्ठ दिन इसको कहा जा सकता है, क्योंकि ये अक्षय तृतीया का दिन है। और अक्षय तृतीया की अगर हम बात करें तो इसका मतलब होता है कभी भी क्षय नहीं होने वाला, यानी ये अक्षय तृतीया का जो दिन होता है इस दिन हिंदू धर्म में दान, पुण्य और खरीदारी करने की परंपरा होती है। किसान लोग जो होते हैं वो अन्नपूर्णा या पृथ्वी माँ की पूजा अर्चना करते हैं और साथ में इस दिन खरीदारी करने का भी बहुत ही उत्तम योग होता है। कोई आभूषण खरीदता है या फिर कोई वाहन आदि खरीदता है तो उसमें बरकत होती है जो इन, इन चीजों की खरीदारी करते हैं। बाकी दान पुण्य के लिए ये सबसे उत्तम दिन होता है, क्योंकि इस दिन किए गए पुण्य कार्य का क्षय नहीं होता।
अब ये जो अक्षय तृतीया का दिन है, इस दिन बहुत से ऐसे शुभ योग बन रहे हैं जो बड़े ही उत्तम है। पाँच बड़े ग्रह तो अपनी उच्च राशि में बैठे हुए हैं। यहाँ शुक्र अपनी उच्च राशि में है, सूर्य अपनी उच्च राशि में है, चंद्र अपनी उच्च राशि में है, शनि अपनी राशि कुंभ राशि में है और गुरु अपनी राशि मीन राशि में है। तो पाँच ग्रहों के शुभ योग में रोहिणी नक्षत्र में और मंगलवार का योग बना हुआ है जो बहुत ही उत्तम है। इस दिन आप दान पुण्य जरूर करें, किसी भी चीज का अपनी इच्छा अनुसार किसी चीज का भी दान पुण्य जरूर करें। माँ लक्ष्मी की पूजा अर्चना करें। इस दिन बहुत ही शुभ कार्य हुए हैं इस दिन के लिए। महर्षि वेदव्यास ने इस दिन महाभारत लिखना शुरू किया था। इसी दिन युधिष्ठिर को अक्षय पात्र मिला था और इसी दिन बद्री केदारनाथ की यात्रा भी शुरू होती है, उनके कपाट खुलते हैं। तो इतना शुभ दिन है तो इसका महत्व आप समझ ही गए होंगे। तो इसका कार्य आप इस दिन पूजा पाठ या दान पुण्य का काम जरूर करें। अब राशिफल के बारे में जानते हैं कि इस दिन आपके जो राशिफल है वो कैसी है। तो एक तो आप अगर कोई आपको जानकारी देता है तो उस जानकारी को पहले पूर्ण रूप से उसकी सत्यता को जान लें, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि कोई आपको गलत जानकारी दे, जिसके चलते आप बिना वजह के मानसिक तनाव में आ जाएँ। और अगर निवेश कर रहे हैं, निवेश करने के लिए दिन अच्छा है, लेकिन होशियारी से निवेश करें। इस दौरान आप अपने कुछ बदलाव लाने की कोशिश आप करते हुए दिखाई देंगे अपने कामकाज में। प्रेम के नजरिए से देखें तो जीवन के रस का भरपूर आनंद लेने में सफलता हासिल करेंगे। बहुत ही खुशनुमा दिन ये आपके लिए रहेगा। जो कला के क्षेत्र से, रंगमंच के क्षेत्र से जुड़े हैं, उनको अपनी कला कौशल दिखाने के नए मौके मिल सकते हैं। कोई भी फैसला आप इस दिन लेते हैं तो जल्दबाजी में फैसला ना लें। जल्दबाजी में लिया फैसला कई बार आपको आगे पछताने पर मजबूत कर देता है, मजबूर कर देता है, तो इसलिए थोड़ा सा सोच समझ कर लें। बाकी सेहत जो है वो ठीक ठाक ही रहेगी। आ, कुछ अगर पहले से परेशानी है तो आपको थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता होगी। आप पैसों की अहमियत को समझते हैं और पैसों की अहमियत को समझते हैं तो उसकी आप किस तरह से आप उसको डबल कर सकते हैं, किस तरह से आप उसको संचित कर सकते हैं, निवेश कर सकते हैं, इसके बारे में भी ज्यादा ध्यान देंगे। परिवार को पर्याप्त समय देंगे और उन्हें महसूस कराएँगे कि आप उनका ख्याल रखते हैं। उनके साथ अच्छा वक्त बिताएँगे और शिकायत का मौका भी नहीं देंगे। इस दौरान आप नए विचारों से परिपूर्ण होंगे। आप जिन कामों को करने के लिए चुनेंगे वो उम्मीद से ज्यादा फायदा भी देने वाले हैं। वैवाहिक जीवन सामान्य से कुछ हटकर होने वाला है। आज आपको अपने जीवन साथी का कुछ खूबसूरत अंदाज देखने को मिलेगा। प्रेम जीवन बहुत ही उत्तम है। पारिवारिक स्थितियाँ और वैवाहिक स्थितियाँ ये आज आपको अपने जीवन में भरपूर आनंद की प्राप्ति कराने वाले होंगे और इससे आप मानसिक तौर पर बहुत अधिक पॉजिटिव रहेंगे, एनर्जी का अनुभव करेंगे।
अब चार मई के बारे में जानते हैं। चार मई का दिन आपके लिए कैसा रहेगा? तो यहाँ सुबह तक तृतीया तिथि है, उसके बाद चतुर्थी तिथि लग जाएगी, विनायक चतुर्थी। इस दिन कुछ जरूरत से ज्यादा खर्च का योग बना हुआ है और कोई अगर आपको किसी तरह की योजना आपको बताता है तो उस ऐसी योजना से बचना है जहां पैसे डबल करने की बात हो, क्योंकि वो आपके पैसों को थोड़ा सा रिस्क में लेकर जा सकते हैं। रिश्ते बहुत अच्छे होंगे, फायदेमंद रहेंगे, प्रेम जीवन अच्छा रहेगा। आप अपने ऊपर ध्यान देंगे, अपने व्यक्तित्व और रंग रूप को बेहतर करने की कोशिश करेंगे जो आपको संतोषजनक भी लगेगी। इसके अलावा मीडिया या कंप्यूटर के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रहने वाला है। आज आपको अच्छी कुछ अच्छी चीजें सीखने को मिल सकती हैं, जानने को मिल सकती हैं। अगर आपके किसी काम, कोई काम आप करते हैं और वो आपको बड़ा धीमा चल रहा है तो परेशान ना हो। समय है, अच्छा बुरा समय आता रहता है, ये जल्दी ही बीत जाएगा। बस आप अपनी मेहनत से काम करते रहें, सफलता जरूर मिलेगी। सफलता आज नहीं तो कल मिलेगी, लेकिन अपने काम पर पूरा फोकस करके रखें। इस समय आ, आप कहीं बहुत बड़ा निवेश ना करें। इस दिन बहुत बड़ा निवेश करने से बचना होगा। अगर आप किसी प्रतियोगिता के मूड में हैं तो कुछ क्षेत्रों के लिए तो ये बहुत अच्छा है, लेकिन ज्यादा इस बात का ध्यान रखना है कि ज्यादा उग्र आपको नहीं होना है और खासतौर से परिवार को लेकर या परिवार के किसी डिसीजन को लेकर अपनी भावनाओं को थोड़ा सा संतुलन में रखना होगा। ज्यादा भावुक में आकर आप कुछ ऐसे कार्य कर देते हैं जो बाद में आपको पछताने पर मजबूर करके हैं, इसलिए थोड़ा ध्यान आपको रखना होगा। अगर स्टूडेंट की बात करें तो स्टूडेंट्स के लिए दोनों ही दिनों की हम देखते हैं तो दोनों दिन आपके लिए अच्छे हैं। आप भी माँ लक्ष्मी की आराधना जरूर करें। अगर आप हायर एजुकेशन से जुड़े हैं तो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप माँ लक्ष्मी की आराधना तीन मई के दिन जरूर करें और कुछ ऐसे कार्य भी करें जो आपको इस दिन के पुण्य का हिस्सा बना सकें। किसी भूखे को खाना खिला देना, किसी नंगे को चप्पल पहना देना, किसके पैरों में कुछ ना हो, तो ऐसे कार्य आप कर सकते हैं। अगर आप अपने करियर की शुरुआत करने जा रहे हैं तो भी आप इस कार्य को कर सकते हैं। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।